नमश्कार मैं हूँ आपके साथ राधा अक्रवाल और आप देख रहे हैं विस्ता नियूस तो चलिए खबर विस्तार से मैं आपका स्वागत तो करेंगे लेकिन इसके पहले बात करते हैं राश्पती के राश्पती द्रॉपदी मुर्मू के यहां पर रायपूर दौरे की राश्पती द्रॉपदी मुर्मू आज से दो दिवस्ते प्रवास पर चतीजगर में हैं तो चलिए हम आपको पहले चार तस्वीरे दिखा देते हैं ये चार तस्वीरे देखें सुबस साड़े ग्यारब जे राश्पती द्रॉपदी मुर्मू एयर फोर्स के विशेस विवान से प्रायपूर पहुची जहां स्वागत करने के लिए प्रदेश के राश्पती द्रॉपदी मुर्मू का स्वागत किया तो वहीं तीसरी तस्वीर एयम्स की है जहां पर दिक्षान समारों में भाग लेने के लिए राश्पती ब्रतौर मुख्य अतिथी वहां पर पहुची तो आज शाम राश्पती एनाइटी में भी होने वाले दिक्षान समारों में भाग लेंगी जिसकी लिए संस्थान में पूरी तयारिया भी कर ली गई है तो चलिए अब हम आपको ग्राफिक्स के माधियम से समझा देते हैं कि राश्पती द्रौपदी मुर्मू का पूरा कारिक्रम क्या कुछ रहने वाला है और क्यों किस माइने में ये खास होने वाला है तो आज शाम पांच बजी राश्पती पूर्खोती मुक्तांगन जाने वाली हैं जहां पर जनजाती समुदाय की लोगों से राश्पती मुखातिब होंगी साथ 36 गर सरकार की महतारी बंदन जूचना के तहर सतर लाख महिलाओं को नौवे किष्ट की राशी भी चारी करेंगे ये बहुत बड़ी खुशी की बात है और अगर हम कल की बात कर लें यानि कि 26 अक्टूबर की तो 26 अक्टूबर को सुबर राश्पती जगरनात मंदर चाहेंगी उसके बाद से राश्पती IIT भिलाई के दिक्षान समारों में शामिल होंगे तो राश्पती द्रौबदी मुर्मू वापस दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे तो राश्पती द्रौबदी मुर्मू का क्या कुछ कारिक्रम रहने वाला है हमने आपको विस्तार से बता दिया है हमने वो तस्वीरे बे दिखा दी जो आज सुबर से राश्पती द्रौपदी मुर्मू जहाँ जहाँ पहुची है पहले रायपूर पहुची इसके बाद वो एंस में गई निक्षान समारों में उन्होंने भाग अब लेने वाली है और इसी के साथ कल क्या कुछ होगा यानि कि 26 अक्टूबर को क्या कुछ होगा क्या उनका कारिक्टर्म रहने वाला है वो भी हमने विस्तार से बता दिया है और अब हम आपको कुछी देर में बताएंगे कि राश्पती द्रॉपदी मुर्मू फिल्हाल कहा है और क्या कुछ वहां की तस्वीरे हमें मिल रहे है लेकिन सबसे जादर जो खास बात है वो ये है कि मा महीम राश्पती द्रॉपदी मुर्मू शतीज़गर दो दिन के दौरे पर आई है और कल शाम पाँच पुछ कर दस पिनट पर वापस दिल्ली भी पहुच जाएंगे